जब आप पुलिस की इमेज को सुधारने के इरादे से अपने होम कार्डर में आए, जो आपका बिहार कार्डर था, तब बिहार सुर्खियां बना रहा था। ये सत्तासी का आपका बैच है, नवासी में यहाँ लोकसभा चुनाव होते हैं, नब्बे में विधानसभा चुनाव होते हैं, उसके पहले भागलपुर कांड होता है, तमाम कांड होते हैं। और एक टर्म था जो अगले दस साल तक बिहार की सियासत के साथ नत्थी कर दिया गया, राजनीति का अपराधीकरण। आपके शुरुआती अनुभव कैसे थे पुलिसिंग के?
ये तो मैंने अपनी आंख से देखा है और बेहिचक कह सकता हूँ कि इस दौर को मैंने देखा है। और मैं ईमानदारी से कहूँ तो ये मेरा अपना भोगा हुआ साहित्य भी इसको कह सकता है। मैं देखा किस तरह से, मैंने वो फेज भी देखा जिसमें कि राजनीति का अपराधीकरण होता है, किस तरह से राजनेता लोग अपराधियों का उपयोग करते थे चुनाव जीतने के लिए। गरीबों को जो शोषित हैं, दलित हैं या कमजोर वर्ग के लोग हैं, समाज के अंतिम पायदान पर खड़े लोग हैं, उनको बूथ पर जाने से रोकने के लिए, उनके वोट को हड़पने के लिए किस तरह से आपराधिक तत्वों का इस्तेमाल होता है, किया जाता है, उन चीज़ों को मैंने देखा, अपनी आंख से देखा। तो ये मुझे मेरे जीवन का बड़ा अनुभव था, क्योंकि इस तरह का अनुभव मैंने देखा नहीं। मैं तो गांव से निकल के आया था सीधे, मैं गांव का बालक था, इतने हाई प्रोफाइल जॉब में आ गया और इतनी बड़ी जिम्मेदारी मिल गई, आते ही आदमी एसपी हो, हो जाता है। तो इन चीज़ों को मैंने बहुत गौर से देखा। मुझे बहुत पीड़ा होती थी ये देख करके कि क्या इस तरह से आदमी नेता बनता है कि जो शोषित हैं, दलित हैं, कमजोर हैं या समाज के निचले पायदान पर खड़े लोग हैं, तो उनको डरा करके, धमका करके, उनको मताधिकार से वंचित करके और क्या अपराधियों के और गुंडों के बल पर नेतागिरी की जाती है। मैं नहीं कहता कि सारे लोग ऐसे, लेकिन कुछ ऐसे लोग थे जिनको मैंने देखा कि ये करते हैं, प्रैक्टिकली होते हुए देखा, और मेरे मन में इसको लेकर के बहुत क्षोभ और आक्रोश होता था।
आपके मन में आक्रोश होता था, आपके कंधे पर सितारे होते थे, एक शपथ होती थी, तो विवशता महसूस नहीं करते थे क्या? पुलिस को किसने लाचार बना दिया था? पॉलिटिकल सिस्टम ने, कि उनके सामने सामने अगर क्रिमिनल माननीय बन रहे हैं या माननीय बनने के प्रोसेस को प्रभावित कर रहे हैं, एक बिहार के नागरिक के तौर पर, बिहार के आदिवासी के तौर पर या पुलिस अफसर के तौर पर, जब बार बार उदाहरण दिया जाता है कि साहब बूथ कैप्चरिंग बिहार में, ये चीज़ बिहार में, वो चीज़ बिहार में।
देखिए, ईमानदारी से कहूँ तो मैं आपको बता देता हूँ कि कभी भी किसी राजनेता ने, मैंने देखा है कई मुख्यमंत्रियों के साथ हूँ, कभी भी मुझे प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करने की कोशिश नहीं की और या मेरे काम में हस्तक्षेप करने की कोशिश नहीं की। और मेरी समझ इतनी छोटी थी कि मैं उनके काम करने के तरीके को ठीक से समझ नहीं पाता था। मैं तो मैं ये कह सकता हूँ कि मैं नौकरी के अगले दस बार वर्ष तक आ, मैं, मैं मैं अपने को बेवकूफ़ ही समझता हूँ। मुझे बहुत कम चीज़ें समझ, गलत हो रहा है समझ रहा हूँ, लेकिन इसको कैसे ठीक करना है मुझे ये समझ में नहीं आता था। ये चीज़ों को मैं देखता था, मुझे प्रत्यक्ष रूप से कोई मना नहीं करता था। ये सिस्टम बहुत बड़ा है और सिस्टम में बहुत सारे लोग होते हैं जिनकी भूमिका होती है इस व्यवस्था को, इस सिस्टम को चलाने में। इसमें कलेक्टर होते हैं, एसपी होते हैं, एसपी होते हैं, थानेदार से लेकर चौकीदार से लेकर के सीओ से लेकर के बीडीओ से लेकर के और जमाम जनप्रतिनिधि। तो बहुत बड़ा इस सिस्टम का रूप बहुत व्यापक है, उसमें एक छोटा सा पेच में था। तो मेरे बिना भी आ, आ, कोई किसी का काम रुकने वाला नहीं था। जो चाहते थे, जहाँ से जैसे लोग जिस चीज़ को जैसे मैनिपुलेट करना चाहते थे वो कर ही लेते थे। तो प्रत्यक्ष रूप से तो कभी किसी ने मुझे हस्तक्षेप नहीं किया, लेकिन मैं ये देखता था जो चीज़ नहीं होनी है वो हो रही है और मैं उसमें कुछ भी करने की स्थिति में नहीं हूँ। इन चीज़ों को मैंने देखा है नब्बे के दशक में।
नब्बे के दशक में लालू प्रसाद यादव का बिहार में राज, किसी के लिए सामाजिक न्याय का युग, किसी के लिए अंधकार युग। पॉलिटिकल मसला है। मैं आपसे आपकी जहानाबाद पोस्टिंग पर सवाल पूछूंगा। आप जहानाबाद में कप्तान रहे, एसपी रहे, बेगूसराय में भी रहे और भी ज़िलों में रहे।
जी, बेगूसराय में जिला।
नक्सलवाद की समस्या, इसका बार बार जिक्र होता है और बिहार में ये बड़े पैमाने पर रही है। नक्सलवाद से निपटने में पुलिस की सफलता असफलता पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, ये केवल पुलिस प्रॉब्लम है नहीं, मैं हमेशा से बता रहा हूँ और हमेशा से मेरी ये समझ रही है, जितनी मेरी छोटी बुद्धि है मैं बताई, ये केवल पुलिस प्रॉब्लम नहीं है, इसको सोशियो इकोनॉमिक प्रॉब्लम से जोड़ कर देखा जाना चाहिए। मैं मेरी बहुत जब मैं एक बार सीनियर एसपी था तो मैंने बोल दिया था कि दमन से उत्पन्न उग्रवाद, सो ये दमन से उत्पन्न उग्रवाद, शोषण और दमन से उत्पन्न उग्रवाद, शोषण से उत्पन्न उग्रवाद दमन से नहीं दबेगा। तो मेरा कहना का मतलब यही था कि मुख्य धारा से जो लोग कटे हुए हैं, लोग जिन्होंने व्यवस्था के खिलाफ जंग छेड़ रखी है, जिनका व्यवस्था पर से पूरी तरह से विश्वास उठ गया है, जो इस व्यवस्था को पूरी तरह पलट देने के लिए हथियार उठा चुके हैं, उनकी आस्था व्यवस्था में पैदा हो ये काम करना पड़ेगा। जब तक उनकी आस्था इस व्यवस्था में पैदा नहीं होती वो जंग में रहेंगे और हथियार लेकर के रहेंगे। तो हमें इसके लिए भी कुछ करना होगा, मतलब अपनी व्यवस्था में सुधार करने होंगे। केवल हम बंदूक चला करके अगर उनको मारें, ठीक है, जहां उनके मिलिट्री दस्ते हैं, हमारी पुलिस के साथ उनकी मुठभेड़ें होती हैं, वो हम करेंगे, लेकिन केवल बंदूक से अगर आप किसी को मार दीजिएगा तो उग्रवाद तो एक विचारधारा है, तो विचारधारा को आप बंदूक से नहीं मार सकते, विचार जिंदा रहेगा, विचारधारा जिंदा रहेगी तो बंदूक ढोने वाले कंधे भी मिल जाएंगे। इसलिए मैं मानता हूं कि विचार को आप विचार से काट सकते हैं, व्यवस्था में जो दोष हैं उन दोषों को दूर करके काट सकते हैं। शोषण है, जुल्म है, अत्याचार है, अन्याय है, तो इन चीज़ों पर अपनी पूरी ताकत लगा करके सिस्टम को अपने आप को इम्प्रूव करना पड़ेगा। वही समस्या का आ, सही समाधान है। केवल बंदूक से मार देने से उग्रवाद समाप्त नहीं होगा, ये मैं व्यक्तिगत रूप से मानता हूँ। इसीलिए मैंने आज तक एक भी कभी भी जो कहते हैं नकली मुठभेड़ होती है, असली मुठभेड़ तो मुठभेड़ होती है, या नकली मुठभेड़ क्या होती है, मैंने आज तक कभी किसी उग्रवादी को, तथाकथित उग्रवादी नक्सलवादी को एक तमाचा भी नहीं मारा। कानूनी सारी कार्रवाई की है, गिरफ्तारी की है, जेल भेजा है, जो भी कानूनी प्रक्रिया है, लेकिन मैंने कभी झूठी मुठभेड़ छूट नहीं दी किसी को। कोई नहीं कह सकता मेरे समय में एक भी कोई व्यक्ति झूठी मुठभेड़ में उग्रवादी होने के नाम पर मारा गया, ये मैंने इजाज़त नहीं दी किसी को। क्योंकि समाज के सबसे निचले पायदान पर खड़ा आदमी व्यवस्था में असंतोष या व्यवस्था के खिलाफ उसने विद्रोह किया है, हथियार उठाया है, तो व्यवस्था में उसकी आस्था कैसे पैदा करे बने, इसके लिए कोशिश होनी चाहिए, न कि बंदूक से उसको उड़ा देने से। बंदूक से उड़ा देने से विचारधारा नहीं मरती, विचार जिंदा रहेगा तो बंदूक ढोने के लिए कंधे मिलेंगे। ये शुरू से मैं कहता रहा हूँ।